संयुक्त राष्ट्र ने इसराइल को उस आदेश को वापस लेने को कहा है, जिसमें उसने 11 लाख लोगों को उत्तरी से दक्षिणी ग़ज़ा जाने के लिए कहा है। यूएन ने यह जानकारी दी थी, लेकिन यूएन का कहना है कि अगर ऐसा कोई आदेश दिया गया है तो इसे तुरंत रद्द करना चाहिए। अगर ऐसा नहीं होता तो त्रासदी के हालात और भी भयावह हो जाएंगे। दरअसल इसराइली सेना के प्रतिनिधियों ने ग़ज़ा पट्टी में यूएन का नेतृत्व कर रहे लोगों को इस आदेश की जानकारी दी थी, लेकिन इसराइल के दूतों ने कहा है कि ग़ज़ा पट्टी खाली करने के आदेश पर यूएन की प्रतिक्रिया शर्मनाक है। संयुक्त राष्ट्र में इसराइल के दूत ने कहा कि इसराइल ग़ज़ा के लोगों को पहले से सावधान कर रहा था ताकि हमास से युद्ध के दौरान उन लोगों को कम से कम नुकसान पहुंचे जो बेकसूर हैं। इसराइल के राजदूत ने कहा, पिछले कई साल से संयुक्त राष्ट्र हमास को और अधिक हथियारों से लैस करने की कोशिशों से आंखें मूंदे रहा है। उसने हमास की ओर से और आम नागरिकों और ग़ज़ा पट्टी पर होने वाले हमलों पर भी ध्यान नहीं दिया, लेकिन अब वो इसराइल के साथ खड़ा होने के बजाय उसे नसीहत दे रहा है। इसराइली सेना ने संयुक्त राष्ट्र से कहा है कि वादी ग़ज़ा में रहने वाले 11 लाख लोग अगले 24 घंटों में दक्षिणी ग़ज़ा चले जाएं। संयुक्त राष्ट्र के प्रवक्ता ने बताया कि 11 लाख लोगों की ये आबादी ग़ज़ा पट्टी की आबादी की लगभग आधी है। इसराइली हमले से सबसे ज्यादा प्रभावित घनी आबादी वाला ग़ज़ा शहर है। इसराइली सेना ने ग़ज़ा और यरूशलेम के समय के मुताबिक ये चेतावनी आधी रात से पहले दी। हालांकि संयुक्त राष्ट्र ने एक बयान में कहा है कि उसका मानना है कि इतने लोगों का दक्षिणी ग़ज़ा की ओर जाना इतना आसान नहीं होगा, इसमें लोग हमले के शिकार हो सकते हैं।